नमस्कार। आकाशवाणी की राष्ट्रीय साहित्यिक पत्रिका साहित्य भारती में आपका स्वागत है। मैं हूँ मनोज।
और मैं नीलम।
मधुर मधुर मेरे दीपक जल, युग युग प्रतिदिन प्रतिक्षण प्रतिपल, प्रियतम का पथ अवलोकित कर।
सौरभ फैला विपुल धूप बन, मृदुल मोम सा घुल रे मृदुतन। दे प्रकाश का सिंधु अपरिमित, तेरे जीवन का अणु गलगल।
पुलक पुलक मेरे दीपक जल।
आगामी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में मार्च की अहम तिथियाँ टटोली तो स्वाभाविक रूप से महादेवी वर्मा के काव्य की स्मृतियाँ ताज़ा हुई। उतने में ये भी एहसास हुआ कि आज भारत कोकिला सरोजिनी नायडू की पुण्यतिथि है। उनकी कुछ पंक्तियाँ भी याद आ गईं।
O bird of time on your fruitful bough, what are the songs you sing? Songs of the glory and gladness of life, of poignant sorrow and passionate strife, and the lilting joy of the spring.
Mahadevi Verma और सरोजिनी नायडू प्रतिनिधि प्रतीक हैं भारत भूमि की साहित्य गाथा के एक महत्वपूर्ण अध्याय से। इस लंबी विस्तृत यात्रा में हर युग में कवयित्रियों के अतुल्य योगदान को रेखांकित करते हुए।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में हर महिला साहित्यकार के कृतित्व को पत्रिका का नमन।
मार्च 2024 का ज़िक्र होते ही नज़र कैलेंडर पर जाती है। राजधानी में आयोजित होने वाले वार्षिक साहित्योत्सव की तिथियों पर।
इस वर्ष इस महोत्सव का एक विशेष आकर्षण है संवत्सर व्याख्यान। वक्ता हैं जाने माने शायर और गीतकार गुलजार साहब।
कैसा सुंदर संयोग है कि हाल ही में गुलजार साहब का नाम प्रतिष्ठित ज्ञानपीठ के लिए चयनित किया गया है। उनके रचना विश्व ने साहित्य क्षेत्र के अलावा लोकप्रिय संस्कृति के दायरे में भी शब्द भाव प्रेमियों के दिलों पर अपनी अनूठी छाप छोड़ी है।
इधर साहित्य अकादमी को भी सत्तर वर्ष पूर्ण हो रहे हैं। आकाशवाणी की तरह ही अकादमी ने भारतीय भाषाओं बोलियों में रचे गए साहित्य का संवर्धन किया है, उसका विस्तार किया है।
नवोदित और युवा साहित्यकारों को प्रोत्साहन दिया है।
संक्षेप में कहें तो ये मौसम और ये दौर हम जैसे आम साहित्य प्रेमियों के लिए किसी साहित्यिक मधुमास से कम नहीं। सुनते रहिए राष्ट्रीय साहित्यिक पत्रिका साहित्य भारती। पिछले दिनों प्रदान किए गए राष्ट्रीय बाल साहित्य पुरस्कारों की सूची में एक अहम नाम है बोडो लेखिका प्रतिमा नंदी नार्जरी का। उनके लघु कथा संग्रह गोसाई ग्वज्वन उत्तर को इस बार पुरस्कृत किया गया है। पत्रिका के साथ प्रतिमा नंदी नार्जरी की छोटी सी बातचीत।
मेरा नाम है प्रतिमानंदी नार्जारी, मैं असम से हूँ और मेरा जो बाल साहित्य पुरस्कार मिला है वो वो पुस्तक का नाम है गोसाइनी गजन नजर। इसका मतलब है भगवान का सुदृष्टि। इसीलिए इस पुस्तक में मैंने जो बाल साहित्य, बाल कहानियाँ लिखी है, इसमें दस कहानियाँ हैं। सभी कहानियाँ मोरालिटी है, इसमें मैसेज है चिल्ड्रन के लिए। गोसाइनी गजन नजर जो कहानी है, इस कहानी में एक ऑर्फेन और फ़ील्ड में वो सोते हैं फ़ील्ड में, हाँ, तो वो देखते हैं कि इसके आसपास में एक स्कूल थे, स्कूल में जा रहे बच्चों के वो देख के बहुत दुख हो रहा था। मुझे भी ऐसा, मुझे क्यों ऑर्फेन बनाया, मैंने भी ऐसा स्कूल पढ़ना चाहता हूँ और बड़ा आदमी बनना चाहता हूँ, हे भगवान मुझे मुझे सहाय करे, मुझे हेल्प करे, ऐसा करके वो प्रेयर करता था लड़का। तो एक दिन ऐसा हुआ, ठीक माने खाओ जो गाय को ले जा रहा था, तब तक माने इवनिंग हुआ, तो तीन चार गाय जंगल के अंदर रह गया। तो वो उसको देखने के लिए गया अंदर, जंगल के अंदर खोजने गया, तो एक महिला उसको बुलाया, ओ बच्चा तुम इधर आओ, मुझे बचाओ, मुझे, मैं एकदम पास गई हूँ यहाँ पे, तुम्हें मुझे बचाओ, ऐसा बोला। तो उसने सोचा अरे इतना संध्या समय, इसमें कहाँ से महिला आए यहाँ पे, मेरा तो गाय को कोसना है, तो क्या करे पहले, तो ठीक है हम महिला को ही पहले एक सहाय करते हैं। तो वो गया, देख के उसको सहाय किया और हेल्प किया। तो वो महिला ने बोला, अच्छा ठीक है बच्चा, तुम्हारा नाम क्या है मुझे तो पता नहीं। तो उसने बोला मेरा नाम दानसरांग है, दानसरांग हमारा नाम है। तो दानसरांग ने बोला मैं यहाँ पे गाय कोसने आया था, आपने कहाँ से ऐसा आके फंस गया? तो बोली, मुझे यहाँ पे ऐसा पास गया, तुमने मुझे हेल्प किया, सहाय किया, तो ठीक है, तुम मुझे निकाल दिया तो मेरे पीछे पीछे आओ, ऐसा बोला महिला ने। तो ले गया ले गया एक पेड़ के अंदर बहुत से क्या बोलता है धन, इसमें सोना, सिल्वर, रुपया सब कुछ भर्ती था उस घास के अंदर। तो वो तो देख के अबाक हो गया ये लड़का, अरे कहाँ से इतना ऐसा आ गया, इतना रुपया, इतना सोना कहाँ से आ गया? तो महिला ने बोला, ये सब मेरा है, क्योंकि मेरा घर में रखने की जगह नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे पेड़ के नीचे रखती हूँ। तो तुम मुझे आज छुड़ाया तो ये सब तुम्हारे लिए, सब ले जाओ और तुम्हें ऐसा करो, इस रुपये से, इस सोना से तुम अपना ड्रेस खरीद लेना, स्कूल में नाम दाखिल करना, तो सब ले जाओ, ऐसा बोला।
अच्छा।
तो लेकिन तुम यही सब बातें किसी को मत बताना, घर में कोई पूछे तो बोलना कि मैं रास्ते में एक तबला मिल गया, ऐसा बोला था।
अच्छा अच्छा।
और एक और महत्वपूर्ण है, ये तीन चार लड़के एक दिन फॉरेस्ट में गया, पंछी खोजने के लिए गया था। तो एक लड़का ने और डांसरंग ने एक तोता मिला, हाँ, एक तोता घर ले आया, ले आके वो घर में रखेगा, वो जानता है तोता बोल सकता है सिखाने से, वो जानता है, इसलिए वो घर में रखेगा आदर से और सब सिखाएगा, ऐसा उसका नियत है। लेकिन उसका भाई ने बोला है कि ऐसा करना नहीं चाहिए, तुम छोड़ दो इसे, और लोग तो बाहर घूम घूम के खाने वाला, खुद का पोसने वाला पंछी है, इसको ऐसा रखना नहीं चाहिए, ऐसा उसका भाई ने समझाया था। लेकिन ना ना, मैं बहुत अच्छा अच्छा मीठे मीठे फल खाने दूंगा उसे और मैं एकदम हमारा सिखा दूंगा वो बोलने के लिए, ऐसा बोल रहा था। तो रखा, तीन चार दिन हो गया, उसके बाप को बोला कि आप एक पिंजरा ले आई, तो पिंजरा लाया, पिंजरा में घुस के रखा, तो वो तो कुछ भी नहीं खा रहा था तोता, मैंने सिर्फ बाहर जाने का वो कोशिश कर रहा था। चार दिन हो गया कुछ भी नहीं खाया, इसलिए उसका भाई ने फिर से माँ को बोला, माँ आप समझाइए ना, इसका ये तो चार दिन हो गया कुछ भी नहीं खाया, ऐसा रहा तो मर जाएगी, आप समझाए ना भाई को, ऐसा बोला माँ को। तो माँ ने समझाया कि उसका कोई भी अपना नेस्ट में, अपना घोंसला में शायद उसका बच्चा भी हो सकता है, इसलिए वो नहीं खा पा रहा है, इसलिए इसको छोड़ देना चाहिए, ऐसा समझा दिया।
बड़ा बेटा को। तो बड़ा बेटा ने बोला आज तो संध्या हो गया तो ठीक है हम कल सुबह उसको छोड़ देंगे। लेकिन सुबह देखा तो मर चुकी है।
अरे।
यही सब मेरा मन में ना हाँ। आते हैं ये लोग फिक्शन मेरा सब। और है।
अच्छा अच्छा ये बताइए बोडो भाषा को लेके अब दिल्ली में बैठ के बड़ी उत्सुकता होती है एक बात को जानने की कि चूँकि बोडो असम में बोली जाती है तो असमिया से कितनी अलग है बोडो भाषा?
जी।
क्या एक दूसरे को समझ लेते हैं लोग असमिया?
समझ नहीं एसामिस एकदम अलग है बोडो अलग है कोई भी मिल नहीं है।
अच्छा।
हमका बोडो भाषा तो हिंदी इंग्लिश में थोड़ा सा मिल है।
हम्म।
इंग्लिश में सान सान बोलते हैं ना सूरज को हम भी सान बोलते हैं।
अच्छा।
और एसामिस के साथ कोई मिल नहीं है। हमारा जो बोरो भाषा में बोरो मीडियम में जो पढ़ रहा है ना लड़के लड़, लड़की और लोग एकदम एसामिस नहीं समझते। बहुत मुश्किल है। बांग्ला फिर भी थोड़ा बहुत आता है।
हाँ हाँ।
बांग्ला हमारा तो बंगाल ये है ना बॉर्डर है ना कोकराझार। तो बांग्ला आता है थोड़ा बहुत लेकिन एसामिस को बहुत मुश्किल हो जाता है।
आपके हिसाब से बोडो साहित्य में जो काम हो रहा है चाहे बड़ों के लिए हो या बच्चों के लिए हो तो उसका स्तर कैसा है और और क्या क्या करने की गुंजाइश है उसमें?
जी। करना तो बहुत है करना चाहिए। अब तक बोल सकता है हम लोग का जो भाषा है बोडो भाषा तो एट शेड्यूल में घुस गया इंडियन लैंग्वेज में। तो यहाँ तक अच्छा है और मीडियम भी चल रहा है अभी। कॉलेज तक गया है ट्वेल्थ तक बोडो से लिख सकता है। तो
तो आपकी अपनी लिपि है बोडो की?
मैं बोडो की लिपि से लिखती हूँ असमीज भी लिखती हूँ। मैं पहले असमीज मीडियम में पढ़ रही थी तो असमीज भी बोल सकती हूँ लिख सकती हूँ और हिंदी में भी मैंने थोड़ा बहुत कॉरेस्पॉन्डेंस से एमए किया तो हिंदी भी थोड़ा बहुत बोल सकती हूँ।
आप हिंदी बहुत अच्छा बोल रही हैं। प्रतिमा जी हमारे श्रोताओं के लिए समय निकाला आपने बहुत बहुत धन्यवाद। आवाजों के ख़ज़ाने से। इस बार आपको सुनवा रहे हैं सरोजिनी नायडू के कृतित्व पर केंद्रित वार्ता कोकिल समरघोष। वार्ताकार हैं प्रख्यात साहित्यकार डॉक्टर इन्‍द्रनाथ चौधरी।
भारत कोकिला नाम से विख्यात सरोजिनी नायडू भारतीय स्वाधीनता आंदोलनों के दिनों में महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारतीय नारियों में राष्ट्रवाद का स्वर जगाने, समाज कल्याण के बारे में पाठ पढ़ाने और स्त्रियों के सशक्तिकरण के लिए सतत कार्य करती रही।
अपनी मातृभूमि भारत माता के प्रति समर्पित सरोजिनी ने अपनी एक कविता में लिखा था, माँ, मेरी माँ, क्यों तुम अभी तक सोई हुई हो? उठो और अपनी संतानों को उत्तर दो। तेरह फरवरी अठारह सौ नवासी में सरोजिनी का जन्म हुआ। हैदराबाद में बसे हुए उनके पिता अघोरनाथ चट्टोपाध्याय ने निजाम कॉलेज की स्थापना की थी और अपनी आठ संतानों में सबसे बड़ी सरोजिनी को हमेशा अपना रास्ता स्वयं चुनने के लिए प्रोत्साहित किया था। 16 साल की उम्र में सरोजिनी निजाम ट्रस्ट की छात्रवृत्ति लेकर किंग्स कॉलेज लंदन और बाद में गर्टन कॉलेज कैम्ब्रिज में प्रवेश लेकर तीन वर्ष साहित्य दर्शन की शिक्षा प्राप्त की। अंग्रेजी में कविता लिखती थी और तेरह वर्ष की उम्र में झील की रानी नामक कविता लिखकर सबको प्रभावित कर दिया था। उनकी कविता संग्रह वर्ड ऑफ टाइम और ब्रोकन विंग्स ने उन्हें एक प्रसिद्ध कवयित्री के रूप में प्रतिष्ठित कर दिया। अपनी मातृभूमि को संबोधित करते हुए उनकी कविताओं की कुछ पंक्तियां हैं, श्रम करते हैं हम कि समुद्र हो तुम्हारी जागृति का क्षण, हो चुका जागरण, अब देखो निकला दिन कितना उज्जवल। 19 वर्ष की उम्र में उनका विवाह डॉक्टर गोविंद राजालू से हुआ और हैदराबाद में ही अपना सुखमय वैवाहिक जीवन का आरंभ किया और हमेशा राजनीति और गृह प्रबंधन में संतुलन बनाए रखा। गोपाल कृष्ण गोखले उनके अच्छे मित्र थे। वे भारत को अंग्रेजी हुकूमत से आजाद करने में जुटे हुए थे। सन 1914 में सरोजिनी गांधी से लंदन में मिली थी। इसके बाद उनके जीवन में क्रांतिकारी बदलाव आया और वह भी स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़ी। दांडी मार्च के दौरान महात्मा गांधी के साथ अग्रिम पंक्ति में चलने वालों में सरोजिनी नायडू भी शामिल थीं। एक कुशल सेनापति की तरह सरोजिनी ने सत्याग्रह आंदोलन में भाग लेने के लिए भारत की स्त्रियों को प्रेरित किया और हर प्रकार के संगठनात्मक आंदोलन में भाग लिए और जेल भी गई। संकटों से न घबराते हुए वे एक धीर वीरांगना की भांति गांव-गांव में घूमकर देश प्रेम का अलख जलाती रही और देशवासियों को उनके कर्तव्य की याद दिलाती रही। अपनी लोकप्रियता और प्रतिभा के कारण 1925 में कानपुर में हुए कांग्रेस अधिवेशन की वे अध्यक्षा बनी और 1932 में भारत की प्रतिनिधि बनकर दक्षिण अफ्रीका गई और स्वाधीनता प्राप्ति के बाद उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल नियुक्त हुई। 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास में उनका देहांत हुआ। साहित्य जगत में अपने सुमधुर कंठ से जब सरोजिनी अपनी कविताओं का पाठ करती थी तो लोग मंत्रमुग्ध हो जाते थे और तभी से उन्हें भारत के कोकिला नाम से पुकारे जाने लगा था। उनकी पहली कविता संग्रह 1905 में गोल्डन थ्रेशोल्ड और बाद में सन 1912 में बर्ड ऑफ टाइम और राजनीतिक राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान सन 1917 में लिखा गया तीसरी कविता का संग्रह द ब्रोकन विंग प्रकाशित हुआ, जिसमें उन्होंने लिखा, ऊँची उठती हूँ मैं, ऊँची उठती हूँ कि मैं पहुंचूं नियत झरने तक, टूटे ये पंख लिए मैं चढ़ती हूँ ऊपर तारों तक। तारों तक पहुँचने के लिए ऊपर उठने की ये भावना सरोजिनी नायडू के साथ सदैव रही। सन 1946 में दिल्ली में एशियन रिलेशंस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए उन्होंने अपने भाषण में कविता के इस भाव को ही व्यक्त किया था। उन्होंने कहा, हम आगे और भी आगे, ऊँचे और ऊँचे जाएँगे जब तक हम तारों तक ना पहुँच जाए। आइए तारों तक पहुँचने के लिए हम आगे बढ़े। हम चाँद के लिए चिल्लाएँगे नहीं, हम तो उसे आकाश में से तोड़ कर ले आएँगे और एशिया की मुक्ति के ताज में उसे लगाकर पहन लेंगे। हार कर हताश हो बैठने का उनका स्वभाव नहीं था। अपने निश्चित उद्देश्य तक पहुँचने के लिए वे केवल आगे बढ़ना चाहती थी। कविताओं और जीवन में सरोजिनी यही कहती रही, लिए बांसुरी हाथ में हम घूम घूम गाते गाते, मनुष्य सब हैं बंधु हमारे, जग सारा अपना है। स्वाधीनता संग्राम के एक हिस्से के रूप में वे नारी मुक्ति आंदोलन को स्वीकारती थी। सरोजिनी नायडू के अनुसार नारी शिक्षा के साथ ही नारी मुक्ति संभव है। भय को वह देश द्रोह की तरह ही मानती थी। सरोजिनी ने भय कभी नहीं जाना था और न ही निराश कभी उनके समीप आई थी। निडर सरोजिनी मृत्यु को संबोधित करती हुई कह सकती थी, मेरे जीवन की क्षुधा नहीं मिटेगी जब तक मत आना, हे मृत्यु, कभी तुम मुझ तक। वंडरिंग सिंगर्स कविता में सरोजिनी कहती है, प्रत्येक मनुष्य एक दूसरे के आत्मीय है और ये पृथ्वी उनका घर है। उनका राष्ट्रवाद इस प्रकार अंतर्राष्ट्रवाद में परिणत हो जाता है। मातृभूमि के प्रति प्रेम और सम्मान भाव जताती हुई वे देवी लक्ष्मी से प्रार्थना करती है कि हमारे प्यारे देश के लिए हम अपने को समर्पित करते हैं। आप हमारी आशा हैं। कमल से उत्पन्न होने वाली देश का मार्ग निर्देश करती हुई उन्नति का रास्ता खोल दीजिए। नारी मुक्ति आंदोलन की नेत्री सरोजिनी नायडू का पूरा जीवन ही देश प्रेम से ओतप्रोत था और उनकी कविताएँ इसकी ही अभिव्यक्ति थी।
कोकिल समरघोष। वार्ताकार थे प्रोफेसर इन्‍द्रनाथ चौधरी।
काल का बहाव पिछले दिनों साहित्य जगत के एक अनमोल रत्न को असमय ही अपने आगोश में ले गया। प्रख्यात पंजाबी लेखक सुखजीत हमारे बीच नहीं रहे। उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि उन्हीं की स्वर स्मृतियों के साथ।
मेरे जितने भी पात्र हैं, हर कहानी में ही एक ना एक पात्र ऐसा होता ही है जो दूसरों से अलग होता है, जिसको आप कह सकते हो कि ये ये समाज का जो जो मुख्य धारा है ना, वो उसका हिस्सा नहीं होता।
जी। जी।
वो लड़ने वाला होगा, बुरा होगा तो लेकिन कोई भी पात्र ऐसा नहीं जो हार जाए ज़िंदगी से, लड़ने वाले हैं।
जी।
अब जे आयन घोष की बात करेंगे जब तो उसमें भी आएगा कि जो पात्र ये सोचकर भी चलते हैं कि मैं शराफत वाला बनना है तो मेरे से वो भी नहीं पात्र वो ऐसा नहीं बनता है।
जी।
और मेरी जो कहानी है, मैं अब मैं रेप एंजॉय करती हूँ, उसकी जो नायिका है वो अब आप देखेंगे कि वो तो बहुत बिगड़ी हुई है।
जी।
तो वो ऐसे बहुत से पात्र हैं, किस किस का नाम लूँ, बहुत से हैं।
जी। अब बात करते हैं आपकी किताब मैं आयन घोष नहीं हूँ, जिस किताब पर आपको साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला है। तो आप ये बताएँ कि आयन घोष पात्र का मर्म क्या है?
ये आपने अच्छा शब्द बोला, मरहम। तो मुझे याद आया कि मर्म के जो कोशागत अर्थ हैं वो ये हैं कि शरीर का वो अंग जिसको हानि पहुंचने से मनुष्य की मौत हो जाए।
जी।
मर्म के अर्थ ये हैं कोश में, और वो दिल, दिमाग और गुर्दा।
जी। जी।
और दूसरे अर्थ हैं रहस्य, भेद। और रहस्य में, भेद में वेदना भी आती है और बहुत कुछ आता है। अब आयन घोष जो है वो मुझे क्यों परेशान करता था, क्यों खींचता था? ये महापा जो महाभारत है उसका पात्र है आयन घोष, लेकिन इसका जिक्र बहुत कम हुआ। इतना अहम पात्र, इसका जिक्र नहीं होता था कभी भी। मैंने हिंदू मिथ्यास कोश में इसका जिक्र देखा, महाभारत में बहुत बहुत कम जिक्र है।
जी।
फिर मैंने अमृता प्रीतम जी की एक पुस्तक है प्रतीक विज्ञान, उसमें आयन घोष का जिक्र देखा। तो एक बार फिर क्या हुआ, जब मैं ये पात्र लिखने लगा इसके बारे में, कहानी आई, तो एक फिल्म आई थी लगान, उसमें वो जब गाना है ना कि राधा क्यों ना जले, उसमें वो नायक जो है वो कहता है कि वो बेचारा ऐनी, वो जो ऐनी है वो भी ऐन घोष है।
जी। जी जी। वाह।
वो बेचारा ऐनी जब हुआ वो तब मेरे को और नौक किया यहाँ पर कि ये, ये यार इसके बारे में तो बात की जाए, ये तो बहुत बड़ा प्रेमी है, त्यागी है प्रेम में।
जी। जी।
तो मैंने उसको चुना, चयन किया जब, तो वो एक प्रेमी के रूप में किया था। अब ऐन घोष जो है वो है राधा का पति, वो कृष्ण जी और राधा का प्रेम है।
जी। जी।
और आइन घोष कभी भी मतलब कहीं भी विरोध अपना दर्ज नहीं करवाता, कुछ नहीं, वो राधा से खामोश चुपचाप मोहब्बत करता है।
जी।
तो मैंने उसकी, उसको बड़ा समझ करके यार ये बहुत बड़ी बात है, उसको क्या कि इसके ऊपर एक कहानी लिखूं मैं।
जी।
तो अब उसका यही मर्म जानने के लिए मैंने ये कहानी लिखी कि रहस्य क्या है, भेद क्या है कि आदमी को कभी ऐसे गुस्सा नहीं आता, ये नहीं।
जी।
तो अब हुआ क्या कि मैं पंजाबी हूँ, तो गांव में रहता हूँ, अब तक रहा हूँ आज तक।
जी।
तो जो मैंने अपना नायक लिया आयन घोष के जो, जो मेटाफर दिखाने के लिए, यो जो मेरा पात्र था वो गांव का था, पढ़ा लिखा ज़रूर था, लेकिन जट था।
जी।
जट जो मतलब कब्जा नहीं छोड़ता, जिसका ये तो होता ही ना, ज़मीन है ये है, उसके ऊपर कब्जा रखने की एक उसका एक स्वभाव है, ये अच्छा बुरा नहीं, उसका स्वभाव है।
स्वभाव है।
अब जो ये पंजाब का जो एक स्याह दौर चला था, तो उसमें प्रिंसिपल संत सिंह सेखों से किसी ने पूछा कि सेखों साहब ये दोनों तरफ वो जो खाड़कू हैं और उधर पुलिस वाले, ये दोनों तरफ ये जट लड़के हैं, जट्टों के बेटे हैं, ये आपस में एक दूसरे को मार रहे हैं, ये बात क्या है?
जी। जी। जी।
सेखों साहब ने कहा कि ऐसा है, जो जट है ना, ये अपने आप को यहाँ के मालिक समझते हैं, तो ये मालकी की लड़ाई है।
जी।
तो वो ही जट पात्र मैंने ले लिया ऐन घोष का मर्म दिखाने के लिए कि वो बहुत शरीफ बनकर,
के लिए। जी।
वो बहुत शरीफ बनकर मोहब्बत निभाएगा।
जी।
और वो लगा अपनी उससे जिससे मोहब्बत करता था, उसने मिथ लिया मेरे पात्र ने कि मैं ये जो भी करे, कहीं भी जाए, तो उसकी पत्नी भी बन जाती है वो कहानी में, तो कहीं भी जाए मैं इसको टोकूंगा नहीं।
जी।
तो वो उसको उसके सर के पास वो जहाँ पीएचडी कर रही है उसकी पत्नी उसको छोड़कर भी आता है बाहर से वापस आ जाता है कुछ नहीं कहता।
जी।
लेकिन अब हुआ क्या मेरे साथ जो ये वैसे तो नहीं होता ये दो बार हुआ है जैसे वो पहले भी एक कहानी में हुआ था कि मैंने वो लड़की दिखाई थी अब मैं एंजॉय करती हूँ मैं कि उसको मैं बहुत दुखियारी बेचारी वो कुचली हुई रेप हुआ हुआ उसके दुख बयान करने हैं।
जी। जी।
तो मैंने पूरा उसका एक खाका तैयार किया हुआ था। अभी कहानी जब शुरू हुई तो वो पहले ही दृश्य में समझ गए कि वो मेरे सामने उठ के खड़ी होगी कि मैं तो ये नहीं बनूँगी।
जी।
मैं तो ऐसे अब इन इसने मेरे साथ ऐसे रेप किया है तो अब मैं रेप करूँगी सभी के साथ। और वो मेरी कहानी में करती है। मेरा उसमें है ही ये था कि जो सत्ता है वो मर्द हो औरत हो जिसके पास सत्ता है वो रेप करेगा।
जी।
रेप यही नहीं होता जो हम औरत मर्द का करते हैं।
जी।
बड़े बड़े देश जो हैं दूसरे देशों के साथ कर रहे हैं। खैर ऐसे ये ऐन घोष वाला जो मेरा पात्र था उसका नायक वो भी वो बगावत कर गया कि भाई मैं तो ऐसे नहीं बर्दाश्त करूँगा कि मेरी पत्नी किसी और के साथ जाती उसकी बातें मेरे साथ आकर करती है बैठ के उसकी सिफत करती है मैं नहीं सुन पाऊँगा। वो नहीं सुन पाता। वो कहता भी है कि तब मेरे पर मोहब्बत में महान बनने का भूत सवार था। मैं नहीं जानता था कि मोहब्बत में ऐसे महान बनना झुड्डू बनना होता है।
जी।
ये और इसलिए फिर वो उठकर खड़ा हो जाता है और फिर वो जो जो करता है अपनी पत्नी के साथ और कहता है कि मैं ऐन घोष नहीं हूँ।
नहीं।
तो ऐन घोष का जो मरम मैं बता शुरू किया था कहानी लिखने में कि इसके अंदर की बात मैं बताऊँगा तो आज के ज़माने में जो सुखजीत कहानीकार है उसने फिर वही रास्ता चुना नायक ने चुना या सुखजीत ने चुना कि मोहब्बत में जो है ना वो अमृता जी की बात सच है कि अपने जो महबूब है ना उसके ऊपर माँ के दूध जितना हक होता है अधिकार होता है।
जी। जी। जी।
सूर्य का ये कर्म नहीं है कि धूप किसी को दे जरखेज किसी को करे।
जी।
तो सुखजीत तो बस ऐसा ही था इसलिए <laughs> ये मैं
चलिए छोटी सी मुलाकात के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आपका भी बहुत शुक्रिया धन्यवाद।
शुक्रिया जी।
अलविदा सुखजीत। स्वरांश सौजन्य, सोहन कुमार, आकाशवाणी जालंधर।
21 मार्च को है वर्ल्ड पोएट्री डे। इस वर्ष की थीम है always be a poet even in prose. कविता पूरे विश्व को जोड़ती है। काव्य किसी भी देश या भाषा का हो, वो हमें ये बताता है कि मानवीय संवेदनाएं सार्वभौम हैं, सभी सीमाओं से परे हैं।
विश्व शांति की राह में कविता भी एक अहम भूमिका अदा करती है, आपसी स्नेह और सहिष्णुता के निहित संदेश के साथ। युवा पीढ़ी के लिए तो ये विधा कई मायनों में प्रासंगिक है।
समय का ये पड़ाव साहित्य जगत की कुछ मूर्धन्य हस्तियों की जीवन तिथियों के साथ जुड़ा है। अज्ञेय, फणीश्वरनाथ रेणु, महाकवि वल्लतोल
पंडित नरेंद्र शर्मा, डॉक्टर राही मासूम रजा, कुसुमाग्रज, विंदा करंदीकर और मंगेश पाडगांवकर के अतुलनीय योगदान को साहित्य भारती का नमन। मनोज माइंडकर
और नीलम मलकानिया को दीजिए अनुमति।
नमस्कार।
नमस्कार।